दोहराता हूँ सुनो रक्ट से लिखी हुई कुर्भानी जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजस्थानी इतिहास में एक प्रसंग है कि पहली बात तो किसी के दो घंटे की फिल्म मना देने से किसके एक कहानी लिख देने से किसके कुछ अंश कर देने से जो राजिस्थान का राजपुताने का जो गौरवशाली इतिहास है उसकी एक कण भी प्रभावित नहीं हो सकते बशरते कि हम सही इतिहास पीडियों को बताते रहें तो मुझे अब इसमरा ला रही है मैं आप लोगों को सुना देता हूँ पंडित नरेंद्र मिश्र जी जो मेवाड राजवंश के राज्य कवी भी हैं और हिंदी के बड़े महनीय वीरस के कवी हैं उन्होंने का अद्बुत प्रसंग महरानी पद्मिनी के इस सारे जोहर पर औ अदल जैसे दो चरित्र जो वीरता, शूरता, स्वामिभक्ती और अपनी मिट्टी के प्रति समर्पन के अप्रतिम प्रतिमान है अद्बुत कविता है मुझे समराने तो मैं आपको सुनाता हूँ कि दोहर आता हूँ सुनो रख्ट से लिखी हुई कुर्वानी जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजिस्थानी रावल लत्न सिंग को चल से कैद किया खिलजी ने अब वो आए थे उनके घर पर खिलजी एक सामाने संसकार होता है एक सामाने अतिति देव भाव होता है पधारों महरे देश का एक संसकार होता है कि योध़ा हैं अगर आपके वहां कैद हैं और यहां अब ये प्रसंग है कि दोहराता हूं सुनो रत्न से लिखी हुई कुर्वानी जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजिस्थानी रावल रत्न सिंग को छल से कैद किया खिल जी ने काल जाई मित्रों से मिलकर दगा किया खिल जी ने खिल जी का चित तोड दुर्ग में एक संदेशा आया, जिसको सुनकर शक्त शौर्य पर फिर अधिया राचाया, दस दिन के भीतर नपदमनी का डोला यदी आया, यदिन रूप की रानी को तुमने दिल्ली पहुचाया, तो फिर राणा रत्न सिंग का शीश कटा पाऊगे, औ अब ये एक संदेश आता है, तो तोड के किले में, तो पूरे किले में बड़ी अफरातवरी मज जाती है कि महाराना पहले ही नहीं है, और अब ये नया हमारे पर क्या गया, तो यह दारुन संबाद लहर सा तोड गया रणभर में, यह विजली की तरक्षित से फैल गया अं महारानी हिल गई, शक्तिका सिंघासन डोला था, था सतित्व मजबूर जुल्म विजयी स्वर में बोला था, रुष्ट हुए बैठे थे सैनापति गोरा रणधीर, जिनसे रणमे भैखाती थी खिलजी की शम्शीर, महाराना के एक अद्भुत सैनापति थे, अद्भुत य जैसा मैंने कहा, तो जब ये प्रसंग तै हुआ कि महारानी पद्मिनी को शीशे में दिखा दिया जाएगा, और ये सब हुआ, इतिहास में ये प्रसंग है, और नरेन मिश्ट जी ने अपनी कविता में लिखा है, तो इस बात पर वो नाराज हो गए, उन्होंने कहा कि मैं स खिली जी की शमसीर रुष्ट हुए बैठेते सैनापति गोरा रनधीर, अन्य-अने को मेवाडी युद्धागर छोड़ गए थे, रत्न सिंग की संधिनीत से नाता तोड़ गए थे, पर रानी ने प्रथमवीर गोरा को खोज निकाला, वन-वन भटक रहा था मन में तिरसक गोरा की ज्वाला, यह लोक्षुती है कि महारानी स्वेम घोडे पर सवार होकर, अपनी अंगर अक्षिकाओं को लेकर, कोई विश्वस्त साथियों को लेकर जंगल-जंगल गई और एक जगह पर उनने पेड के नीचे सैनापति गोरा तलवार लिये मिल गए, तो वहां उन से उनने बात की पर्रानी ने प्रथम वीर गोरा को खोज निकाला, वनवन भटक रहा था मन में तिरसकार की ज्वाला, गोरा से पदमिने खिल जी का पेगाम सुनाया, मगर वीरता का अपमानित ज्वार नहीं मिट पाया, बोला, मैं तो बहुत तुच्छु हूं, राजनीत क्या जानू, अभ्यंद में कहता है क्ष्ट में है, दुख में है, पूरी परंपरा, पूरा वंश उसने सेवा में लगाया, मिवार राजवंश के और वहां से अपमानित होकर लोटा है, तो क्ष्ट में है, तो सेनापदी कहता है कि बोला, मैं तो बहुत तुच्छु राज नीति क्या जानू, निर्वा से थू, राजमकुट की हटके से पहचानू, बोली पदमीनी समय नहीं है, वीर क्रोध करने का, अगर धरा की आन मिट गई, घाव नहीं भरने का, दिल्ली गई पदमीनी तो फिर पीछे पच्ता होगे, जीते जी रजपुती कुल को दाग लग जाओगे, राणा ने जो किया, तहावे मास करो सेनानी, यह कै गोरा के चरणों पर जुकी पदमीनी राणी, अब पदमीनी महराणी पदमीनी मेवार राजवन्ष की आभा, मेवार राजवन्ष की जोती, वो सेनापती को प्रणाम कर रही है, चरणों में जुके, यह क्या करती हो गोरा पीछे हट बोला और रजपूति गर्मा का फिर न दक उठा था शोला महरानी हो तुम जब तक गोरा के कंधे पर दुरजय शीष रहेगा और ये प्रतिग्या भारती इतिहास में देखिये तो पिता मैं भीष्म ने जो कहा था कि आई हुई मृत्यू से कहा अजय भीष्म ने योग नहीं जाने का भी ऐसे जानकर और जो मृत्यू है वो कौने में हाथ जोड़ कर खड़ी रही कि अभी भीष्म नहीं जाएंगे जब सूरे दूसरी दर्शा में चले जाएंगे तब जाएंगे लेकिन ये दूसरी बार हो रहा है कि मृत्यू से वो कह रहे कि कहते है कि जब तक गोरा के कंधे पर दुरजय शीष रहेगा महाकाल से भी राणा का मस्तक नहीं मरेगा एक पहर तक सिरकटने पर भी धड़ उद्ध करेगा एक लिंग की शबब महाराना वापस आएंगे महाप्रले के घोर प्रवंजन भीन रोक पाएंगे शब्द शब्द मेवारी सेना पतिका था तूफानी और शंकर के डमरू में जैसे जागी वीर भवानी जिसके का करण मिठती भी चंदन है राजिस्थानी दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई गुरुबानी अब ये शक्ति शोर्य और कूट नेती और सजगता का एक अधुत तालमेल है और इतिहासिक प्रसंग है कि किस तरीके से बुद्ध का प्रयोग किया है शक्ति का प्रयोग क किया है अपनी स्वामिभक्ति का प्रयोग किया है अपनी मनुश्यता का प्रयोग किया है और इन सब को मिलाकर इतिहास का एक ऐसा गुल्दस्ता बना दिया है जो शायद विश्व के इतिहास में कहीं नहीं मिलता तो जिसके कारण में टी भी चंदन है राजिस्थानी तो ल तो 700 डोले सजाएगे, हर डोले में एक मेवाडी वीर बैठा, चार कहार, पांच लोगों की एक पालकी और अपने 700 सहेलियों के साथ आएगी, तो रन तयार हो गया खिल जी कि यह तो बहुत अच्छा है, ऐसा इतिहास में है और वो भी लिखते हैं, तो अब किस तरीके से इसक पदमीनी स्वेम आती है, अन्य 700 सखियां भी वो संग लिए आती है, स्वेम पदमीनी ने बादल का कुंकुं तिलक किया था, दिल पर पत्थर रखकर भीगी आँखों से विदा किया था, एक युवा, तेरस्वी युद्धा और मात्रिवत, मा पदमीनी ने जब उसे विद किया होगा, द्रिश्य देखिए, और 700 सैनिक जो यमसे भी बिढ सकते थे, हर सैनिक सैना पति था, लाकों से लड सकते थे, एक एक कर बैट गए सजगई डोलियां पल में, मरमिटने की होड लग गई थी मेवाडी दल में, हर डोली में एक वीर था, चार उठाने वाले, पां जोई अपने अपने अद्बुत थे, बजा कूच शंक सैनिकों ने जैकारी लगाई, हर हर महा देव की धनी से दशों दिशा लहराई, गोरा बादल के अंतस में चगी जोतिकी रेखा, मात्र भूमिचे तोड दुर्ग की और फिर जीभर कर देखा, कर अंतिम प्रणाम पर चड़े सुभट अभिमानी, देश भक्ती की निकल पड़े लिखने को अमर कहानी, जिसके कारण मिट्टी भी चंदन है राजिस्थानी, दोहराता हूं सुनो रत से लिखी हुई कुर्बानी, जा पहुंचे डोलियां एक दिन खिल जी की सरहद में, उदर दूत भी जा पहुंचा खिल जी के रंग महल में, बोला, शेहनशाह पदमिनी मलिका बनने आई है, राणी अपने साथ हुसन की कलियां भी लाई है, एक मगर फर्यात पकत उसकी पूरी करवा दो, राणा रतन सिंग से केवल एक बार मिलवा दो, खिल जी उचल पड़ा यह के फौरण हु बड़े शौक से मिलने का शाही फर्मान दिया था, बस एक बार बेट करना चाहती है, अब बेट में क्या था, कि मारानी के दोले में, कविता कहती है कि एक लोहार बैठा हुआ था, और साथ में ये गए थे सनापती थी, ताकि वो बेडिया काट सके, वे शाही फर्मान दू ये लोहार पदमिनी भेश में बंदिक रह जाएगा, केवल दस दोलिया लिए गोरा पीछे धाएगा, ये बंधन काटेगा, हम राना को मुक्त करेंगे, गुर सवार कुछ उधर आगे की ही तैयार रहेंगे, जैसे ही राना आएं, वे सब आधी बन जाएं, और उन्हें चि तोड़ दुर्ग तक वे शकुशल पहुँचाएं, अगर भेद खुल गया वीर, तो पल की देर न करना, और शाही सेना पहुचे तो बढ़कर रण करना, राना जाएं, जिधर शत्र को उधर न बढ़ने देना, और एक यवन को भी उस पत्रपाम न धरने देना, मेरे लाल लाडले बादल आन जाने पाए, तिल-Tिल कट मरना मेवाडी मानन जाने पाए, ऐसा ही कुगा काका रजपूती अमर रहेगी, बादल की मिट्टी में भी गोरव की गंद रहेगी, तो फिर आ बेटा बादल सीने से तुझे लगालू, हो न सके शायद अब मिलना, अन्तिम ल लड़ालू यह के बाहों में फरकर बादल को गले लगाया धरती काप गई अंबर का अंतस मन भर आया सावधान कह पुने बढ़े पत पर गोरा सेनानी पहुच लिया जट से मुढकर बुढ़ी आखों का पानी जिसके कारण मिक्टी भी चंदन है राजिस्थानी दोहराता हू सुनो रत से लिखी हुई कुरबानी तो अब योजना का क्रियानवेन देखिया कि गोरा की चातुरी चली राणा के बंधन काटे चाट चाट कर शाही पहरेदारों के सर काटे लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पच्चताए क्या लगा होगा महराना को कि जिस सेनापती पर शंका की सेनापती को स्विकारनी की उसकी बात आज वो आपदगाल में काम आया लिपट गए गोरा से राणा गलती पर पच्चताए सेनापती की नमक हलाली देख नैन भराए पर खिल जी का सेनापती पहले से ही शंकित था उस अंदाजा था कि कुछ गडबड है ऐसे ल पिलन लखा समझ पदमिनी नहीं आई है मेवाडी सेना खिल जी की मौत साथ लाई है पहले से तैयार सेने दल को सने ललकारा निकल पड़ा टिडीदल रण का बजने लगा नगारा द्रश्ट फिरी गोरा की मानी राणा को समझाया रणमत वाले को रोका जवरंच थोड़ प खिल जी की लाखों नंगी तलवारें पड़ी दिखाई खिल जी ललकारा दुश्मन को भागने जाने देना रतनशिंग का शीश काटकर ही वीरो दम लेना तूट परो मेवाडी शेहरो बालसिंग ललकारा हर हर महादेव का गरजा नमवेदी जैकारा निकल डोलियों से मेव पड़ी बिजली लगी चमकने काली का खप पर भरने तलवारें लगी खटकने वही जो सब बैठके आई थी सक्षियों के वेश में जो सुबख सेनापती आये थे जो सेना नायक आये थे वो लड़ मरे राना के पतपरशाही सेना पतितनिक बढ़ा था पर उस पर तो गोरा हिमिगीरी सा अड़ा खड़ा था कहा जफर से एक कदम भी आगे बढ़ना सकोगे यदि आदेश नमाना तो कुत्ते की मौत मरोगे रत्न सिंग तो दूर ने उनकी चाया तुम्हे मिलेगी दिल्ली की भीशन सेना की होली अभी जलेगी यह कै महा काल बनकर गोरा रण में हुंकारा लगा काटने शीश शमर में बही रत्त की धारा खिल जी की असंग के सेना से गोरा घिरे हुए थे परवे मानो रण में मृत्युंजय बने हुए थे इतने सारे सेने को रेक युद्धा पुन्य प्रकाशित होता है जैसे अगड़ पापों से फूल खिला रहता असंग के काटों के संता पों से वो मेवाडी शेर अखिला ल ने छिपकर वार किया था पैर पर तलवार मार दी जो ही गिरे वीरवर गोरा जफर सामने आया शीश उतार दिया धोका दे कर मन में हर्शाया मगर वाहरे मेवाडी गोरा का धड़वी दोड़ा किया जफर पर वार की जैसे सिर पर गिरा हतोड़ा एक बार में ही साही शेना पती चीर दिया था, जफर महम्मद को केवल धड़ने निरजीव किया था, शीष कट गया, उसके बाद भी सेना पती गोरा लड़ रहे हैं, उनका धड़ लड़ रहा है, हमारे बहुत बड़े कवी हैं, कुमार शिव, राजिस्थान में जज़ भी रहे, उनकी बहुत जब उनके शीष समर भूमी में उतरते थे, वे ऐसे लोग थे जिनके कवंद लड़ते थे, तो उनका कवंद उनका धड़ लड़ रहा है, जफर महब जोही, जफर कटा, शाही, शैना का साहस लरजा, काका का, धड़ लख, बादल, सिंग, महा, रुद्रसा, गरजा, रे, का उते पर जबा मर्द बनने का दम भरते हो, यह कहकर बादल उस खण बिजली बनकर तूटा था, मानो अंबर से धरती पर अगन शिराच छूटा था, जवाला मुकी फटा हो जैसे दरिया हो तूफानी, सदियों दोहराएंगी बादल की रणरंग कहानी, क्या पंडित जी ने आतों को केसरिया पगडी से, पेट फट गया, और पगडी उतारी और इस पर बादली, रंचक डिगा नवह प्रलेंकर सम्मुक ब्रत्य खडी से, अब बादल तूफान बन गया, शक्त बनी फौला दी, मानो खप पर लेकर मैं रणमे लड़ती हो आजा दी, उधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, उधर वीरवर गोरा का धड़ अरिदल काट रहा था, और इधर बादल लाशों से भूतल पाट रहा था, आगे पीछे दाएं बाएं जमकर लड़ी लड़ाई, उख्षन समर भूमी में लाखों बादल पड़े दिखाई, मगर हुआ परिणाम अंत में वही की जो होना था उनको तो कणकण अरियों के शोनत में धोना था मेवाडी सीमा में राणा शकुषल पहुँच गए थे गोरा बादल तिल-तिल कट कर रण में खेत रहे थे एक-एक कर मिठे सभी मेवाडी वीर सिपाही रत्न सिंग पर लेकिन रंच का आच ने आने पाई गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी क्या युद्ध है गोरा बादल के शव पर भारत माता रोई थी उसने अपनी दो ज्वलंत प्यारी मणियां खोई थी धन्य धरा मेवाड धन्य गोरा बादल अभिमानी जिनके बल से रहा पद्मिनी का सतित्व अभिमानी जिनके कारण मिट्टी भी है चंदन राजिस्थानी दोहराता हूं सुनो रक्त से लिखी हुई कुर्बानी अब देखिए रत्न सिंग पर लेकिन रंचक आच नहाने पाई अगर आप ये प्रसंग अपनी पीडियों को नहीं सुनाएंगे अगर इस इतिहास की व्याक्या को आपनी पीडियों तक नहीं पहुँचाएंगे तो ये जो जमूरे हैं जाहिल हैं जिन्होंने कुछ पढ़ा नहीं है को जाना नहीं है मिट्टी से प्रेम नहीं किया है 19 माले पर बैट कर जो इस देश के इतिहास की संस्कृतिकी की व्याक्या करते हैं बंबई में बैठकर या कहीं भी बैठकर आप फिर इन से नाराज होगी इसलिए ज़्यादा आवश्यक है कि इनके प्रति ध्यान देने के बजाए आप अपनी पीड़ी को आने वाली पीड़ियों को ये इतिहास सिखाएं बलदान सिखाएं मैं स्वयम अपने परिवार को ले लड़ाई लड़नी हो तो उसको एक बार कुंबलगड उस दरवाजे पर जाना चाहिए उस छोटे से कक्ष्म जाना चाहिए जा मारणा पैदा हुए तो गोरा बादल के शवपर एक एक करमिटे सभी मेवाडी वीर सिपाही प्रतन सिंग पर लेकिन नंचक आज ने आने पा युद्ध केवल एक राजा को महराना को मुक्त कराने का नहीं था युद्ध है था कि हम अपनी सीमा अपनी जगें पर अपनी निजतार स्वाभिमान के साथ जीते हैं हम दूसरे की किसी सीमा का अतिक्रमन नहीं कर रहे दूसरे के स्वाभिमान को हम चुनोती नहीं दे रहे हमारे घर में आई हुई कोई भी महिला कोई भी पुरुष हमारे लिए अतिती है हम अपने अतिती के लिए अपने किला कुर्बान कर देते हैं हटी हमीर्त को देखा यह क्या है कि आप किसी के दरवाजे पर जाकर अपनी गुंड़े करेंगे तलवारों के नाम पर यह युद्ध है स्वाभिमान का कि गोरा बादल के शोपर भारत माता रोई थी उसने अपनी दो ज्वलंत प्यारी मणिया खोई थी धन्य धरा मेवार धन्य गोरा बादल अभिमानी धन्य धरा मेवार धन्यगोर आबाद अभिमानी जिनके बल से रहा पद्मिनी का सतित्व अभिमानी जिसके कारण मिटी भी चन्नन है राजिस्थानी दोहराता हूं सुनो रख्त से लिखी हुई कुर्वानी बैंकोग, खौंग, लास वेगा समझ जाईए राजिस्थान घूमने जाईए एक एक तीर्थ को प्रणाम करिए अंडमान चाहिए वो पिस्तॉल देखिए जिर चंदरशेखर आजाद ने हिंदुस्तान में इस्तमाल करी अपनी पिडियों को सही तीर्थ सिखाईए सही देव किए लाजिस्तमाई को सही एक तीर्थ सिखाईए जाए एक तीर्थ से तीर्थ